deled promote मुद्दे पर आज दिनांक 28 जुलाई 2020 को पीएनपी कार्यालय पर डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स उपस्थित थे। PROMOTE के संदर्भ में वर्तमान स्थिति जानने के संदर्भ में पीएनपी के सचिव द्वारा क्या कुछ सूचना दी गई है। अगर आप deled 2018 बैच के तृतीय सेमेस्टर और deled 2019 बैच के प्रथम सेमेस्टर के PROMOTE की खबर का इंतजार कर रहे हैं तो यह वीडियो आप ही के लिए है। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं Career Bit YouTube channel. अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। डीएलएड के रिप्रेजेंटेटिव्स द्वारा पीएनपी के से यह पूछा गया कि क्या कुछ वर्तमान स्थिति है या फिर PROMOTE पर क्या कुछ फैसला लिया गया है, तो इस पर पीएनपी के द्वारा यह अपडेट दिया गया है कि पीएनपी सचिव के द्वारा पाँच छः दिन पहले ही शासन को और एससीईआरटी को PROMOTE के संदर्भ में दिशा निर्देश देने के लिए उनसे प्रस्ताव भेज दिया गया है। अब दोस्तों, उनके द्वारा एससीईआरटी में एक कमेटी भी गठित कर दी गई है कि डीएलएड अभ्यर्थियों के PROMOTE या फिर एग्जाम पर किस प्रकार से फैसले लिए जा सकते हैं। हालाँकि अभी वह कमेटी अपना काम कर रही है, लेकिन अभी उसके द्वारा कुछ भी फैसला नहीं लिया गया है PROMOTE के संदर्भ में। अगर डीएलएड के प्रमोशन के संदर्भ में जल्दी कुछ फैसला नहीं लिया गया, फिर पीएनपी या फिर शासन ये भी कह सकती है कि जब बीएड की प्रवेश परीक्षा जो कि 9 अगस्त 2020 को होना प्रस्तावित है, उसमें लगभग साढ़े चार लाख अभ्यर्थी शामिल होने जा रहे हैं, तो जब उसकी परीक्षा हो सकती है तो डीएलएड अभ्यर्थियों की परीक्षा क्यों नहीं कंडक्ट कराई जा सकती है। इस परीक्षा को लेकर के विभिन्न न्यूज़ चैनल के माध्यम से और एंकर्स के माध्यम से परीक्षा का विरोध भी किया जा रहा है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, कोरोना के इस चरम काल में बीएड और बीईओ की परीक्षा क्रमशः 9 और 16 अगस्त को प्रस्तावित है। इन दोनों में लगभग 10 लाख युवा भाग लेंगे। मेरा सुझाव है कि संक्रमण की भयावह के चलते यह दोनों परीक्षा फिलहाल स्थगित कर देनी चाहिए। ये देश के एक जाने माने पत्रकार हैं जो कि आर नाइन मीडिया चैनल से संबंधित हैं। वहीं राजस्थान में रीट की परीक्षा जो कि 2 सितंबर 2020 को होना प्रस्तावित था, उसको कोरोना को देखते हुए स्थगित कर दिया गया है। तो अगर ओवरऑल मैं बोलूं तो अगर कुछ जल्दी फैसले नहीं लिए गए पीएनपी के द्वारा या फिर एससीईआरटी के द्वारा या फिर शासन से कुछ दिशा निर्देश प्रोवाइड नहीं कराए गए डीएलएड के PROMOTE के संदर्भ में, तो निश्चित तौर पर यह फिर से एक बार मानसिकता बनने लगेगी कि जब बीएड की परीक्षा संभव हो सकती है तो फिर डीएलएड की परीक्षाओं को क्यों नहीं कंडक्ट कराया जा सकता। इससे सबसे ज़्यादा नुकसान deled 2018 बैच के अभ्यर्थियों का होगा, क्योंकि तृतीय सेमेस्टर की परीक्षा अगर कंडक्ट होती है तो दिसंबर के अंतिम माह तक उनके रिजल्ट की घोषणा हो पाएगी थर्ड सेमेस्टर, और उनका फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम और उनके रिजल्ट की घोषणा होते होते आप देखेंगे कि अप्रैल मई का समय आ चुका होगा 2021 में। तो अगर उससे पहले कोई शिक्षक भर्ती आ जाती है तो निश्चित तौर पर deled 2018 बैच उससे पूरी तरीके से बाहर हो सकता है। हालाँकि अभी आपको कमेटी की रिपोर्ट का वेट करना होगा कि कमेटी के द्वारा क्या कुछ फैसला लिया जाता है PROMOTE के संदर्भ में, और पीएनपी के द्वारा यही सूचना दी गई है कि पाँच छः दिन पहले उन्होंने प्रस्ताव बना करके भेज दिया शासन को भी और एससीईआरटी को भी, और एक कमेटी भी गठित हो गई है जो कि उस पर कार्य कर रही है, लेकिन अभी तक कुछ भी फैसला नहीं हुआ है। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।